नमस्ते दोस्तों, आप देख रहे हैं प्रिंस पीडिया और मैं हूं आपका होस्ट सरबजीत सिंह। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे ज़्यादा बिकने वाला फ़ोन कौन सा है? जी नहीं, ना वो सैमसंग का है और ना ही एप्पल का। वह फ़ोन है आप सबका प्यारा और सबका जाना पहचाना नोकिया 3310। जी हाँ, नोकिया 3310 से हर किसी की कुछ ना कुछ यादें जरूर जुड़ी हुई हैं। क्या आप उन यादों को ताज़ा कर पा रहे हैं? चलिए, नोकिया 3310 के चाहने वालों के लिए एक अच्छी खबर आई है। विश्व मोबाइल कॉन्फ्रेंस में नोकिया ने अपने 3310 मॉडल को दोबारा से लॉन्च कर दिया है। पूरे 17 साल बाद नोकिया का यह मॉडल नए रूप और नए फीचर के साथ आपके हाथों में होगा। उम्मीद है कि अप्रैल के शुरू में ये फ़ोन भारत और पाकिस्तान सहित पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में बिकने के लिए उपलब्ध होगा। अगर हम नोकिया 3310 की नई खूबियों की बात करें तो हाई स्पीड इंटरनेट चलाने वालों को कुछ मायूसी ही हाथ लगेगी, क्योंकि यह फ़ोन न तो 3G है और न ही 4G। यह एक सिंपल 2G स्पीड के साथ उपलब्ध एक फीचर फ़ोन है जो आपकी उंगलियों के इशारे से नहीं, कीपैड के हिसाब से चलेगा। जी हाँ, यह एक फीचर फ़ोन है। नोकिया रंगीन डिस्प्ले के साथ आया है और इसकी स्क्रीन जो है 2.4 इंच की है। इसके कलर भी बहुत फंकी हैं और देखते ही मन को लुभा लेंगे। यह येलो, हरे, सफ़ेद व नीले सहित अन्य रंगों में उपलब्ध हो सकता है। अब की बार नोकिया 3310 फ़ोन में रियर कैमरा एलईडी लाइट के साथ दिया गया है। हालांकि यह कैमरा महज 2 मेगापिक्सल का ही है। यह फ़ोन नोकिया सीरीज की 30 प्लस ओएस सीरीज पर रन करता है। कीपैड में खासी जगह है जिससे बटन दबाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। फ़ोन की मेमोरी को बत्तीस जीबी तक एक्सपेंड किया जा सकता है। फ़ोन में ओपेरा मिनी ब्राउज़र और एफएम रेडियो दिया गया है। जी हाँ, 1200 एमएच बैटरी के साथ फ़ोन की सबसे खास बात इसकी स्नेक वाली गेम भी अब रंगीन हो गई है। अब पतली पिन या मोटी पिन के चार्जर से नोकिया ने अपना पीछा छुड़ा लिया है और यह माइक्रो यूएसबी पोर्ट से चार्ज होगा। अब अगर बात करें इसकी कीमत के बारे में तो ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि यह फ़ोन भारत में तकरीबन पैंतीस सौ रुपये में उपलब्ध हो सकता है। हालांकि इस कीमत में अभी बहुत सारे स्मार्टफोन ऑप्शन भी मौजूद हैं, मगर यह फ़ोन उनके लिए है जो फीचर फ़ोन रखना चाहते हैं या सेकेंडरी फ़ोन रखना चाहते हैं। किड्स या बुजुर्गों के लिए यह एक बेहतर ये एक बेहतर विकल्प हो सकता है। आपको यह रिव्यू कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं और हमारे चैनल प्रिंस पीडिया को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।